तो हेलो बच्चों, navaabha YouTube channel के Board Aabha सेक्शन में आप लोगों का स्वागत है। तो आप लोगों के डिमांड पे जितने भी आप लोग ट्वेल्थ के पास आउट है और जो भी बच्चे हैं जो इस वीडियो को देखेंगे उससे आपको आपको समझ में आ जाएगा कि झार मतलब कि आपकी जो रांची में है वो Top 10 Colleges कौन है BA Bcom Bsc के लिए। ठीक है, तीनों को मैं एक ही वीडियो में लेना चाह रहा हूँ। तो आपको मैं बता दूँ कि ये कुछ कॉलेज जैसे Top 10 में यहाँ पे ले रहा हूँ तो कुछ कोई मामले में कोई ऊपर हो सकता है, कोई नीचे हो सकता है, मैं गारंटी नहीं ले रहा हूँ। जैसे कि कोई टेंथ नंबर वाला कॉलेज नाइन्थ नंबर वाला कॉलेज से ऊपर भी आ सकता है कुछ डिपार्टमेंट में, कुछ ये भी आ सकता है। ठीक है, लेकिन ये Top 10 Colleges हैं रांची के और ये रांची में ही मतलब कि सिचुएटेड हैं, यहीं पे हैं। तो आप देख सकते हैं कि कौन कौन से Colleges हैं और आप इनको टारगेट कर सकते हैं और आप इन्हीं का फॉर्म भर देना। इससे पहले जो जो इंटरमीडिएट का Top 10 कॉलेज देखना चाहते हैं कि इंटरमीडिएट का Top 10 Colleges कौन है झार झारखंड पूरे पूरे झारखंड में, उसका वीडियो अगर अभी तक नहीं देखें तो आई बटन में मिल जाएगा। जो इंटरमीडिएट का देखना चाहते हैं, टेंथ पास आउट है तो वो देख सकते हैं। ठीक है, आई बटन में मिल जाएगा या एंड स्क्रीन में भी मिल जाएगा। लेकिन ये कॉलेज में BA Bsc Bcom के लिए बताने जा रहा हूँ और ये ट्वेल्थ पास आउट के सारे बच्चे देख सकते हैं, है ना। इसके अलावा बहुत सारे जो BA Bcom Bsc कर रहे हैं वो बच्चे भी देख सकते हैं और देख सकते हैं कि हमारा कॉलेज इस लिस्ट में है या नहीं। तो चलिए थम्स अप करिए और देखते हैं कि कौन कौन से कॉलेज है रांची में। और मैंने बता दिया कि कमेंट्स बॉक्स में इन सारी बातों को नहीं करना है कि ये कॉलेज ऊपर होगा ये नीचे होगा, सारे कॉलेज बेस्ट है, लेकिन मेरा ओपिनियन है कुछ Colleges किसी मामले में मैंने बताया ऊपर नीचे जा सकते हैं। ठीक है, यहाँ पे सिर्फ मैं BA Bcom और बीएससी को देखने की कोशिश करूंगा और आपको बताऊंगा कि Top 10 Colleges कौन है। तो चलिए हमारे लिस्ट में और देखते हैं कि कौन कौन से Colleges हमारे Top 10 कॉलेज में शामिल हैं। तो देखिए हमारे लिस्ट में जो टेंथ नंबर कॉलेज है वो टेंथ नंबर कॉलेज है संजय गांधी मेमोरियल महाविद्यालय। कहाँ पे भी ये देख ले सकते हैं कि इनका पिन कोड पंद्रह रांची में स्थित है। और मैं बता दूं कि ये कॉलेज ग्रेड सी इसको मिला हुआ है, है ना। इस कॉलेज को ग्रेड सी से मान्यता मिली हुई है नैक से। और यहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज होते हैं मैं एक ब्रीफ जानकारी दे देता हूँ। तो आर्ट्स के जितने भी कोर्सेज होते हैं आप देख सकते हैं इसकी वेबसाइट में जाकर आर्ट्स की लेकर साइंस, साइंस में आपका जितना भी BA Bsc मतलब बीएससी में साइंस फिजिक्स केमिस्ट्री जो भी आपका ऑनर्स है, है ना, बोटनी, वो सारे ऑनर्स होते हैं। इसके साथ ही साथ कॉमर्स की डिग्री भी होती है यहाँ पे Bcom. और इसके अलावा कुछ कोर्सेज मैं बता दूं कि ये arts science commerce BA BSc BCom करने के अलावा अलावा यहाँ पे Vocational Course भी होता है जो कि BBA और Bcom भी यहाँ BCA भी यहाँ पे कराया जाता है। तो आप देख सकते हैं कि कौन कौन से कोर्सेज आप यहाँ टारगेट कर सकते हैं। ये टेंथ नंबर में हमारे लिस्ट में टेंथ नंबर का कॉलेज था संजय गांधी मेमोरियल संजय गांधी मेमोरियल कॉलेज जो भी है। ठीक है, चलिए नाइन्थ नंबर कॉलेज में हमारा देखिए कौन है, राम लखन सिंह यादव महाविद्यालय है, है ना। और यहाँ पे भी देख लीजिए कि कौन कौन से कोर्सेज होते हैं। तो यहाँ पे यूजी और पीजी कोर्सेज भी होती हैं, है ना। तो यूजी कोर्सेज आपको टारगेट करना है ट्वेल्थ के बाद। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि यूजी कोर्सेज में क्या क्या होती है। तो यहाँ पे BA में आर्ट्स मतलब BA Bcom और बीएससी यहाँ पे होती हैं। कौन कौन से कोर्सेज है आपको ज़्यादा जानकारी चाहिए तो इसका वेबसाइट में आप जाके देख सकते हैं, है ना। और यहाँ पर इसके अलावा भी कुछ कोर्सेज हो जाते हैं जैसे कि Vocational Course BBA, है ना, और BCA, तो ये सारे भी टारगेट कर सकते हैं यूजी कोर्सेज में, है ना। और इसके अलावा PG Courses भी यहाँ पे होती हैं। तो ये हमारे लिस्ट में नाइन्थ नंबर कॉलेज है राम लखन सिंह यादव महाविद्यालय। चलिए अब हम अपने लिस्ट में एट्थ नंबर की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए एट्थ नंबर में जो हमारा कॉलेज है वो है डोरंडा कॉलेज, और यहाँ पे देख लीजिए ये डोरंडा कॉलेज का मेन गेट है। अब चलिए मैं इसके बारे में बात करता हूँ। तो डोरंडा कॉलेज में कौन कौन से कोर्सेज होते हैं, तो देखिए यहाँ पे इंटरमीडिएट भी कोर्स कराया जाता है, ठीक है, और ऊपर वाले दो कॉलेज में भी इंटरमीडिएट होता है, यानी एक बार आप चेक कर सकते हो। उसके अलावा यहाँ पे यूजी की कोर्सेज होते हैं। यूजी में आपको BA, Bcom और Bsc, जो आपको मेन यहाँ पे गोल मेरा वीडियो का भी यही है कि यही इसी का बारे में हमको बताना है, तो ये भी यहाँ पे होता है, ये होना ही है। और फिर PG का कोर्सेज, और इसके अलावा यहाँ पे देख लीजिए Bed भी होता है, जो Bed करना चाहते हैं तो Bed भी यहाँ पे होता है। एमबीए और एमसीए भी यहाँ पे कोर्सेज कराए जाते हैं, जो कि एक प्रोफेशनल डिग्री है आपके मास्टर्स की डिग्री के लिए। तो यहाँ पे डोरंडा कॉलेज हमारे लिस्ट में है आपका एट्थ नंबर में। इसके अलावा चलिए सेवन्थ नंबर में चलते हैं। तो सेवन्थ ये भी आपका ये आपका डोरंडा कॉलेज का ही कैंपस है, देख सकते हैं कि कैसा कॉलेज आपका दिखता है। तो चलिए हम अपने लिस्ट में अब सेवन्थ नंबर कॉलेज की ओर बढ़ते हैं। देखिए सेवन्थ नंबर में जो हमारा कॉलेज है वो है अमिटी यूनिवर्सिटी। ये थोड़ा सा प्राइवेट यूनिवर्सिटी, आप देख सकते हैं कितना खर्च पड़ता है। ये भी कॉलेज में कुछ कोर्सेज होते हैं और ये भी यहाँ पे BSc के कुछ कोर्सेज होते हैं, Bcom के। तो आप देख सकते हैं एक बार जाके इसका वेबसाइट में देख लेना कि अमिटी यूनिवर्सिटी में कौन कौन से कोर्सेज कराए जाते हैं, ठीक है। चलिए हम अपने लिस्ट में चलते हैं सिक्स्थ नंबर में। तो सिक्स्थ नंबर में हमारा संत पॉल कॉलेज है, है ना, संत पॉल कॉलेज, ठीक है। यहाँ पे देखिए कौन कौन से कोर्सेज होते हैं। यहाँ पे भी इंटर के कोर्सेज होते हैं, ठीक है, इंटर के कोर्सेज होते हैं और यहाँ पे साथ ही साथ आपके बैचलर्स के भी कोर्सेज कुछ होते हैं, BSc, Bcom, BA. तो एक बार कॉलेज की वेबसाइट जरूर चेक कर लेना और देख लेना कि यहाँ पे कौन कौन से आपके लायक कोर्सेज यहाँ पे हैं, ठीक है। अब चलिए हम टॉप फाइव में चलते हैं और देखते हैं कि टॉप फाइव में हमारे लिए रांची में कौन से कॉलेजेज हैं। तो चलिए हम अपने लिस्ट में फिफ्थ नंबर की ओर बढ़ते हैं। तो देखिए फिफ्थ नंबर में जो हमारा कॉलेज है वो रांची का वुमेंस कॉलेज है। रांची का वुमेंस कॉलेज को मैं टॉप फाइव में रखा हूँ। ये वुमेंस कॉलेज है, रांची वुमेंस कॉलेज, और इसका 1949 में ये बहुत इस्टेब्लिश्ड हुआ है, बहुत ही पुराना कॉलेज मान सकते हैं। यहाँ पे देखिए कौन कौन से कोर्सेज होते हैं, चलिए मैं बता दूं। तो यहाँ पे देखिए आर्ट्स के कोर्सेज होते हैं। आर्ट्स में आप समझ पा रहे होंगे ह्यूमैनिटीज़ के कोर्स हो गए, साइंस मतलब BSc, Bcom, vocational course भी यहाँ पे होता है, वोकेशनल कोर्स भी यहाँ पे होता है, साथ ही साथ यहाँ पे Bed का भी कोर्स कराया जाता है। तो एक बार ये कॉलेज भी विजिट कर सकते हैं, इसके वेबसाइट को, और देख सकते हैं कि कौन कौन से यहाँ पे कोर्सेज कराए जाते हैं। ये लड़कियों के लिए बहुत ही अच्छा कॉलेज माना जाता है।
चलिए फोर्थ नंबर में चलते हैं। तो हमारा फोर्थ नंबर में है गोस्सनर कॉलेज रांची, है ना। और ये भी कॉलेज बहुत ही अच्छा है। एस्टेब्लिशमेंट ईयर देख सकते हैं 1971 में हुआ है। यहाँ पे यूजी पीजी के बहुत सारे कोर्सेज कराए जाते हैं। एक बार इस कॉलेज की वेबसाइट जाके देख लेना और कौन से यहाँ पे कोर्सेज कराए जाते हैं देख देख सकते हैं, ठीक है। और इस कॉलेज की वेबसाइट आप जरूर चेक करना। और ये टॉप फोर में हमारा शामिल है, टॉप फाइव में ये कॉलेज हमारे हैं, तो ये आप देख सकते हैं, ठीक है। चलिए अब हम अपने कॉलेज अपने रांची के टॉप थ्री Colleges के आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कि टॉप थ्री में कौन कौन से Colleges हमारे रांची के आते हैं। तो देखिए थ्री लिस्ट में हमारा ये तो गोस्सनर कॉलेज का ही कैंपस है। चलिए अब हम अपने लिस्ट में तीसरे नंबर की ओर बढ़ते हैं। तीसरे नंबर में आपको देख सकते हैं कि ये मारवाड़ी कॉलेज है, है ना। मारवाड़ी कॉलेज रांची हमारे लिस्ट में तीसरे नंबर पे है। यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज कराए जाते हैं, ठीक है। तो मैं बता दूं कि इंटर में यहाँ पे इंटरमीडिएट का भी कोर्स होता है। इसके पीछे पिछले वाला में गोस्सनर कॉलेज में भी इंटरमीडिएट होता है, ठीक है। यहाँ पे इंटर होता है, ह्यूमैनिटीज़ के कोर्सेज होते हैं, ह्यूमैनिटीज़ मतलब आर्ट्स के कोर्सेज, कॉमर्स में कोर्स कराया जाता है। उसके अलावा यहाँ पे साइंस के कोर्स में साइंस भी कर सकते हैं, बीएससी कर सकते हैं, है ना। सोशल साइंस से कुछ कोर्सेज डिग्री ले सकते हैं, Vocational Course भी यहाँ पे किए जाते हैं। इसके अलावा सर्टिफिकेट कोर्स भी कुछ कुछ यहाँ पे कराए जाते हैं, जो कि आप सर्टिफिकेट लेकर सर्टिफिकेशन आपको यहाँ से मिल जाएगा, है ना। तो ये मारवाड़ी कॉलेज हमारे टॉप थ्री में शामिल है। चलिए अब हम सेकंड नंबर कॉलेज में चलते हैं। तो ये मारवाड़ी कॉलेज का ही देख लेते हैं कैसा कैंपस है। अब चलिए हम अपने लिस्ट में टॉप टू में पहुँचते हैं और देखते हैं कि टॉप टू में कौन है। तो देखिए इसके बाद हमारे जो सेकंड नंबर का कॉलेज है वो रांची कॉलेज है, रांची महाविद्यालय। ये बहुत सारे मामलों में फर्स्ट नंबर भी हो सकता है, लेकिन बहुत यहाँ पे यूजी कोर्सेज की मैं बात कर रहा हूँ BA Bsc Bcom के लिए, तो ये सेकंड नंबर में, लेकिन यहाँ पे कुछ रिसर्च डिग्रियाँ भी कराई जाती हैं। यहाँ पे कौन कौन से कोर्सेज होते हैं मैं बता दूँ कि Diploma कोर्सेज यहाँ पे होती हैं, है ना। ह्यूमैनिटीज़ के कोर्सेज होते हैं, ह्यूमैनिटीज़ में आपका आर्ट्स हो गया, है ना। उसके बाद यहाँ पर कॉमर्स का होता है, उसके बाद यहाँ पर Bed होता है। इसके अलावा यहाँ पर प्रोफेशनल डिग्री में Btech भी करा दिया जाता है, ठीक है। बी लॉ की डिग्री किया जाता है, BA एल एल बी जिसको बोलते हैं, लॉ की डिग्री। इसके अलावा यहाँ पे और भी बता देता हूँ, मेडिसिन की भी कोर्सेज कराई जाती हैं, है ना। साइंस, रिसर्च रिसर्च डिग्री भी दी जाती है, एमफिल जिसको बोलते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे कोर्सेज कराए जाते हैं, आप देख सकते हैं। Vocational Courses भी कराया जाता है, पीजी Diploma कराया जाता है। तो ये कॉलेज काफ़ी नामी है यार। ये कुछ मामलों में जेवियर से आगे भी है, जो कि हमारा टॉप वन में है वो उससे कुछ आगे है मामलों में, लेकिन कुछ मामलों में ये पीछे भी है। तो आप दोनों को इक्विवेलेंट मान सकते हो, ठीक है।
अब चलिए फर्स्ट नंबर में चलता हूँ। तो फर्स्ट नंबर में हमारा जेवियर हो गया और जेवियर कॉलेज हमारे लिस्ट में टॉप वन पे है। इसको नेक द्वारा ग्रेड ए मिला हुआ है, ठीक है, ग्रेड ए का कॉलेज है। और यहाँ पे इंटरमीडिएट कोर्स भी कराया जाता है, यूजी पीजी के बहुत सारे कोर्सेज कराए जाते हैं। आप इसकी वेबसाइट जाके चेक कर लेना ताकि सारी डिटेल्स आपको समझ में आ जाए, ठीक है। और वोकेशनल कोर्सेज भी यहाँ पे होती हैं, Diploma कोर्सेज भी होती हैं, सर्टिफिकेट कोर्सेज भी होती हैं। इसके अलावा यहाँ पे Bed भी कराया जाता है, ठीक है। तो ये कॉलेज हमारे लिस्ट में टॉप वन में है, सबसे मतलब कि हेड लिस्ट में यही है। तो आप देख सकते हैं कि ये दस कॉलेज मैंने जो बताया है कुछ मामलों में ऊपर नीचे हो सकते हैं, उन्नीस बीस का फ़र्क कुछ कुछ मामलों में हो सकता है। तो आप कॉलेज की वेबसाइट जाना और अगर आपको कॉलेज टारगेट करना है तो आप अपना हिसाब से फ़ी फ़ी भी मैटर करता है कि कौन से कॉलेज का फ़ी कितना है, कहाँ पे सिचु मतलब कि वो स्थित है, ठीक है। तो इस सभी मामलों को देखते हुए आप अपना डिसीजन ले सकते हैं कि कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन लेना है। लेकिन यार रांची के ये Top 10 Colleges हैं, तो ये सारे कॉलेजेस आप ध्यान में रख के अपना एडमिशन ले सकते हो। तो आज के लिए भी आज की वीडियो में बस इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना ताकि इसी तरह की अपडेट यहाँ पे मिलती रहें। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।